आकाश्वानी के casual announcers और compare's के नियमिती करण के बहुत सारे मामले इन दिनों नैले में विचारा दिर है इन सब के बीच एक सबसे बड़ा मामला जो सुप्रीम कोर्ट में इन दिनों सुना जा रहा है वो है पुर्शत्त्तमन सी और अदर्स का मामला नियमिती करण का ये दावा कितना मजबूत है ये हम जानेंगे आज इस वीडियो के माध्यम से साथ ही इस वीडियो के कड़ी में आगे कुछ और भी वक्तव आप तक पहुँचाएंगे पूर्वन नयाधिशिक के वक्त भी हम आप तक पहुचाएंगे आपको इस वीडियो के माध्यम से जिसमें हम जानेंगे कि ये दावा नियमिती करण का कितना मजबूत है आएए जाने क्या है मामला पूरुशोत्तमन केस का हुआ यूं कि 2011 में आकाश्वाणी कन्नूर केरल के कैश्वल एनाउंसर पूरुशोत्तमन और उनके कुछ साथियों ने अपने नियमिती करण की मांग करने है दू आकाश्वाणी महानिदेशक सहित सूचना प्रसारन मंत्राले और प्रसार भारती को पत्र लिखा कि हम 15-20 वर्षों से लगातार सेवा दे रहे हैं कृपया हमारी सेवाए नियमित की जाएं हलाकि इसके पहले 29 जनवरी 2009 को आकाश्वाणी महानिदेशाले ने सभी आकाश्वाणी के इंद्रों के लिए एक संदेश जारी किया था कि आकाश्वाणी के आकस्मिक करमचारियों के नियमिती करण के लिए एक योजना तयार की जा रही है सभी से अब एक्षा की जाती है कि इन सूचनाओं को प्रेशित करें उद्गोशक, न्यूजरीचर कम ट्रांसलीटर, वादी अंत्र संगीत का ट्रांस्मिशन एक्जेक्यूटिव लाइब्रेरी और इन्फॉमियन एसिस्टेंट, प्रोडेक्शन एसिस्टेंट, जेनरल एसिस्टेंट और अन्य कैश्वल पदों के कारे हेतु स्विकृत पैनल इन कारें के लिए बनाये गए पदों के नाम, इन पदों के लिए 16 मार्श 2001 और 17 माई से दिसंबर 2007 कुल विक्तिव की संख्या, इन पदों के लिए 2003 से 2007 तक प्रतिवर्ष लगाये गए कश्यूल करमचारीं की वास्तविक संख्या, तथा सभी शेणियों में सभी पदों के विरुद एक जन्वरी 2008 से अब तक की स्थिती का उल्लेक करें, ये जानकारी कृपिया 12 मई 2008 से पहले स्पी भटाचारी के फैक्स क्रमांग पर पहुँच जानी चाहिए। संदेश का मूल था कि आकाश्वानी के आकस्मिक करमचारियों के नियमिती करण के लिए एक यूजना तयार की जानी है, लिहाजा उसके लिए आवश्यक जानकारी जैसे पैनल में शामिल आकस्मिक करमचारियों की संख्या आधिका विवरन सभी आकाश्वानी केंद्र प्रस् पत्र भी भेजे लेकिन फिर भी इस्थिती पूरी तरह महानिदेशाले को अप्राप्त रही। जहां पर महानिदेशाले के अधिकारी लगातार समय लेते रहे और मामला खेशता चला गया। आपको इसका फायदा दिया जाएगा। बावजूत इसके महानिदेशाले की तरफ से हाई कोट केरल के आदेश पर आपत्ती दर्स करते हुए मामला सुप्रीम कोट में लगा दिया गया। और साथ में ये भी कहा कि हाई कोट में हमने कुछ कागस गलती से दे दिये थे। 2012 से वो केस चलते चलते आज 2018 तक पहुँच चुका है जहां पर महानिदेशाले सिर्फ समय लेता जा रहा है और इस बीच देश भर के एनाउंसर्स कंपियर्स एकत्र होकर महानिदेशाले का डट कर मुकाबला कर रहे हैं। और अब ये केस सिर्फ केरल का ना होकर देश भर के एनाउंसर्स और कंपियर्स का केस बन चुका है जिसमें देश के कोने कोने के एनाउंसर और कंपियर्स इंटरवीन हो चुके हैं। शोशन अन्याय दबाव की नीती लगातार हर केंदर पर बढ़ती चली जा रही है हर रोज नए नियम आ रहे हैं पुराने नियम तोड़े जा रहे हैं जैसे जैसे कोट में हीरिंग की इस्थिती नज़दीक आती जा रही है ऐसे ही और वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें जो आप तक सीधे पहुच जाएंगे बिलकुल मुफ्त